जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी और आज के इस वीडियो में हम Computer नेटवर्क, Internet और इससे जुड़े हुए अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में डिस्कस करेंगे। तो एनटीपीसी एग्जाम में इस टॉपिक से काफ़ी ज़्यादा प्रश्न ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं, तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करने के साथ अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिएगा। तो आइए इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। तो पहले हम बात करेंगे Internet के बारे में। तो ध्यान रखिएगा, Internet का पूरा नाम होता है इंटरनेशनल नेटवर्क। क्या होता है? इंटरनेशनल नेटवर्क इसका पूरा नाम होता है। और इसके बारे में आप सभी को पता होगा कि Internet के माध्यम से जो हमारी सूचनाएं होती हैं या फिर जो हमारा डेटा होता है उसको हम दुनिया में कहीं पर भी आसानी के साथ में भेज सकते हैं। तो ये हमारे Internet का काम होता है। इसका उद्भव किस प्रकार से हुआ था, तो ध्यान रखिएगा 1960 के दशक की बात है। अमेरिका का जो रक्षा विभाग है इसका मुख्यालय आपको मिलेगा पेंटागन में। इसका नाम था एडवांस रिसर्च प्रोजेक्ट एजेंसी और यहाँ पर सबसे पहले Internet के विकास का कार्य किया गया था। पहला जो हमारा नेटवर्क था इसका नाम था एर्पानेट। तो ये पॉइंट आप ध्यान रखेंगे कि पहला हमारा जो नेटवर्क था इसका नाम था एर्पानेट। और 1 नवंबर उन्नीस सौ उनहत्तर को कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय और स्टैंडर्ड रिसर्च इंस्टीट्यूट के बीच में इसको स्थापित किया गया था। तो ये पॉइंट आपके पूछा जा चुका है एनटीपीसी में, तो इसके बारे में आप याद रखेंगे। वैसे अगर हम लोग Internet के जनक की बात करते हैं तो विंट सर्फ महोदय को Internet के जनक के रूप में जाना जाता है। अब एर्पानेट की हमने बात की तो इसका आपको पूरा नाम भी पता होना चाहिए। इसका पूरा नाम है advanced research projects agency network. क्या नाम है? Advanced research projects agency network. तो इसका पूरा नाम भी आपके एनटीपीसी में पूछा जा सकता है। वीडियो में हम लोग आगे बढ़ें उससे पहले मैं आपको Unacademy के बैंक एग्जाम के लिए शुरू हो रहे नए कोर्स के बारे में बताना चाहूँगा। तो ये जो नया बैच है वह आपके 8 फरवरी 2021 से शुरू हो रहा है। तो मैंने आपको बताया था कि 1 फरवरी से भी नए बैचेज की शुरुआत हुई थी और अगर आप इसमें एडमिशन नहीं ले पाए हैं तो फिर आपको चिंता करने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। 8 फरवरी से यहाँ पर नए बैचेज की शुरुआत हो रही है। तो बैंक के क्षेत्र में जो भी बेस्ट एजुकेटर हैं उनसे यहाँ पर आपको सीखने का मौका मिलेगा। तो उद्देश्य बैच एक बार फिर से शुरू हो रहा है आईबीपीएस आरआरबी प्रीलिम्स एग्जाम के लिए 8 फरवरी से। इसके अलावा RBI grade B crash course batch prelims और मेंस के लिए भी 8 फरवरी से ही शुरू हो रहा है। इसके अलावा जो हमारे एसबीआई क्लर्क का एग्जाम है उसके लिए एसेलरेटर बैच की भी शुरुआत हो रही है और ये भी आपका होगा 8 फरवरी से। अब यहाँ पर आपको फायदे कौन-कौन से मिलेंगे, तो सबसे पहला फायदा तो ये मिलेगा कि जो भी आपके बैंक एग्जाम का सिलेबस होता है उसको यहाँ पर पूरी तरीके से कवर किया जाता है। बेस्ट एजुकेटर से आपको यहाँ पर पढ़ने का मौका मिलता है। पढ़ने के बाद में यानी कि सारी जो live classes होती हैं उसके बाद में आपको मुफ्त में यहाँ पर पीडीएफ भी दिया जाता है, जिससे आप लोग रिवीजन कर सकें। समय-समय पर बहुत सारे टेस्ट भी कंडक्ट करवाए जा सक करवाए जाते हैं, जिससे आप अपनी तैयारी को चेक कर सकते हैं। और यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण कि आपके लिए डेडिकेटेड डाउट सेशन भी होता है, यानी कि अगर आपको कोई डाउट होता है तो वह भी आप यहाँ पर आसानी के साथ में क्लियर कर सकते हैं। तो नीचे आपको इनकी लिंक दी गई है, उस लिंक पर क्लिक करके आप इसमें से किसी भी कोर्स का Subscription परचेज कर सकते हैं। और अगर आप ज़्यादा समय का Subscription नहीं लेना चाहते हैं या फिर आपको कोर्स की क्वालिटी चेक करनी हो तो आप कम से कम एक महीने का Subscription भी ले सकते हैं। तो यूज़ करिएगा KV10 code यहाँ पर और इसमें भी आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो लिंक आपको नीचे दी गई है, वहाँ से आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। तो आइए अब हम बात करते हैं Computer नेटवर्क के बारे में। तो अगर हम Computer नेटवर्क की बात करते हैं तो जब दो या दो से अधिक Computer को किसी माध्यम की सहायता से आपस में जोड़ा जाता है, जिससे जो यहाँ पर डेटा होता है या जो हमारी सूचनाएँ होती हैं उनको हम एक Computer से दूसरे Computer में भेज सकें, तो इसी को हम लोग कहते हैं Computer नेटवर्क। अब Computer नेटवर्क की बात करें तो ये आपके होते हैं चार प्रकार के। कौन-कौन से? एक हमारा हो गया लैन, दूसरा हमारा हो गया वैन, तीसरा हमारा है मैन और चौथा आपका होता है वीपीएन। तो ये चार प्रकार के Computer नेटवर्क होते हैं। तो आइए एक एक करके इनके बारे में थोड़ा-थोड़ा जान लेते हैं। लैन की बात करें तो इसका पूरा नाम आपके एनटीपीसी में पूछा जा चुका है। तो इसका फुल फॉर्म होता है लोकल एरिया नेटवर्क। क्या होता है? लोकल एरिया नेटवर्क लैन का पूरा नाम होता है। अब इसका मुख्य रूप से यूज कहाँ पर होता है? तो जो हमारे कार्यालय होते हैं, विद्यालय होते हैं या फिर विश्वविद्यालय होते हैं, वहाँ पर आपको लैन का प्रयोग देखने को मिलेगा। तो कोएक्सियल केबल या फिर जो आपकी ऑप्टिकल फाइबर केबल होती है उसके द्वारा लैन की सुविधाओं का एक दूसरे Computer के साथ में यूज करके प्रयोग किया जाता है। फिर बात करते हैं वैन की, यानी कि वाइड एरिया नेटवर्क की। तो जो भी हमारे क्षेत्र भौगोलिक दृष्टिकोण से एक दूसरे से अलग-अलग होते हैं, यानी कि दूर-दूर होते हैं, उनके बीच में इस नेटवर्क को जोड़ा जाता है। तो बस आपको ध्यान रखना है कि वैन में दो या दो से अधिक लैन को भी जोड़ा जाता है, यानी कि जो हमारा लैन होता है उससे बड़ा नेटवर्क होता है वैन, और वैन का पूरा नाम है वाइड एरिया नेटवर्क। उसके बाद में हमारा होता है मैन। तो मैन की अगर हम बात करें तो इसका पूरा नाम है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। क्या है? Metropolitan area network. तो यह जो नेटवर्क है वह व्यक्तिगत या फिर सार्वजनिक दोनों रूप से हमारे मेट्रोपॉलिटन महानगरों में इमारतों को आपस में जोड़ता है। तो आप कह सकते हैं कि जो हमारा यहाँ पर मैन होता है वह लैन से होता है बड़ा। किससे? लैन से बड़ा होता है मैन। और उसके बाद में बात करते हैं वीपीएन की, यानी कि वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क की। तो ये भी हमारे विभिन्न प्रकार के प्राइवेट नेटवर्क और संसाधनों का विस्तार होता है और यहाँ पर ये इनको आपस में Internet के रूप में कनेक्ट कर देता है। तो थोड़ा-थोड़ा आप ध्यान रखेंगे, विशेष तौर पर आपको इनके फुल फॉर्म यहाँ पर याद रखने हैं।
अब बात करते हैं प्रोटोकॉल की, तो ये आपके लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है और इसी से आप समझ पाएंगे कि जो हमारा इंटरनेट होता है वह किस प्रकार से कार्य करता है। तो प्रोटोकॉल की बात करें तो ये हमारे Computer प्रोग्राम होते हैं या एक प्रकार के सॉफ्टवेयर होते हैं और इस प्रोटोकॉल को हम लोग दो भागों में तोड़ सकते हैं। तो एक हमारा होता है टीसीपी यानी कि ट्रांसमीटर ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और दूसरा हमारा होता है आईपी जिसे हम लोग इंटरनेट प्रोटोकॉल के नाम से जानते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं टीसीपी की। तो जो हमारे इंटरनेट के ऊपर जानकारियां उपलब्ध होती हैं वह सारे आपके पैकेटों के फॉर्म में उपलब्ध होती हैं। तो टी टीसीपी का काम क्या होता है? तो टीसीपी का मुख्य रूप से काम होता है कि जो भी हमारे यहाँ पर डेटा है उन सभी के डेटा के बंडल तैयार करें। इसके अलावा जो भी आपका डेटा होता है उस डेटा को एक व्यवस्थित क्रम में लगाए। जैसे मान लीजिए इसने पैकेट बना दिया, पैकेट के बाद में ये इसको व्यवस्थित क्रम में लगाता है और उसके बाद में इसका काम ये भी होता है कि जो भी इसने डेटा को क्रम में लगाया है इसमें से कोई डेटा गुम ना होने पाए। तो ये काम होता है टीसीपी का। उसके बाद में बात करते हैं आईपी की। तो आईपी का काम क्या होता है? आईपी का काम ये होता है कि जब भी यहाँ पर किसी भी डेटा के पैकेट को भेजा जाता है तो उसको एक आईपी एड्रेस दे दिया जाता है। यानी कि जैसे हमारा डाकिया होता है, अगर आप वहाँ पर जाकर के चिट्ठी देते हैं तो चिट्ठी के ऊपर आप एक एड्रेस लिखते हैं, फिर जाकर के वो जो आपका डाक होता है वह उस पार्टिकुलर एड्रेस पर पहुंचता है। तो उसी प्रकार से जब यहाँ पर टीसीपी के द्वारा पैकेट को भेजा जाता है तो आईपी के द्वारा उसे एक एड्रेस दे दिया जाता है। तो आईपी एक ऐसी प्रक्रिया होती है जो कि हर जानकारी को उसकी सही जगह के ऊपर पहुंचा देती है। तो सिंपली आपको इन दोनों के बारे में याद रखना है। अब हम बात करेंगे एचटीटीपी और एचटीटीपीएस। तो एचटीटीपी की बात करें तो ये भी हमारे इंटरनेट पर एक सेट ऑफ रूल होती है जो कि सूचनाओं को एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजती है। अब ये मामला हुआ क्या, जैसे देखिए मान लीजिए आपने इंटरनेट के ऊपर किसी फॉर्म को फिल किया। अब फॉर्म को जब आप फिल करते हैं तो जाहिर सी बात है कि आप जिस वेबसाइट के ऊपर से इस फॉर्म को फिल करेंगे वहां से आपका जो डेटा है वह किसी सर्वर के ऊपर जाता है। तो ये जो हमारा डेटा यहाँ से सर्वर तक जाता है वह एचटीटीपी के द्वारा ही जाता है। अब एचटीटीपी में भी आपको दो मिलेंगे, एक तो होता है एचटीटीपी और दूसरा हमारा होता है एचटीटीपीएस। अब ये दोनों क्या होते हैं, तो एचटीटीपी होता है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल और एचटीटीपीएस की बात करें तो ये आपका होता है hyper text transfer protocol secure. क्या होता है? सिक्योर। अब इन दोनों में अंतर क्या है? मान लीजिए आपने यहाँ पर किसी भी फॉर्म को फिल किया और फॉर्म को फिल करने के बाद में जब ये डेटा आपके सर्वर तक जाता है तो बीच में अगर आपने एचटीटीपी के द्वारा इसको भेजा हुआ है तो जो भी हमारे यहाँ पर डेटा को चोरी करने वाले लोग होते हैं वे बीच से ही इस डेटा को चोरी कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने यहाँ पर सिक्योर मीडियम से भेजा है यानी कि एचटीटीपी S के माध्यम से भेजा है तो यह डेटा आपका चोरी नहीं होता है। तो यही दोनों अंतर होता है, इसके बारे में भी आपको यहाँ पर याद रखना है। विशेष तौर पर इनके फुल फॉर्म एनटीपीसी में कई बार पूछे जा चुके हैं, तो ये फुल फॉर्म आप याद रखेंगे। एचटीटीपी का मतलब होता है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल और एचटीटीपीएस की बात करें तो इसका पूरा नाम होता है hyper text transfer protocol secure, क्योंकि ये आपका होता है सुरक्षित। फिर बात करते हैं इंटरनेट से जुड़े हुए कुछ अन्य शब्दों की। तो पहले आपको ध्यान रखना है एफटीपी के बारे में, यानी कि फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल के बारे में। तो एफटीपी की बात करें तो इसका उपयोग एक Computer नेटवर्क से दूसरे Computer नेटवर्क में फाइलों को भेजने में किया जाता है। यानी कि जब आप एक Computer से दूसरे Computer में किसी फाइलों को भेजते हैं तो इसी को हम लोग कहते हैं फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। फिर एक हमारा होता है ईथरनेट। ईथरनेट क्या होता है? तो आपने देखा होगा इस प्रकार का एक केबल और आपने देखा होगा इस प्रकार का एक पोर्ट अपने Computer में। तो जब हम Computer को आपस में जोड़ने के लिए नेटवर्क कार्ड का प्रयोग करते हैं तो उसी को हम लोग कहते हैं ईथरनेट। तो ईथरनेट का जो प्रयोग है वह आपके लैन में, मैन में, वैन, इन सभी में किया जाता है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो इसका उपयोग है वह आपको लैन में देखने को मिलेगा। तो अगर आपने कभी भी ब्रॉडबैंड के माध्यम से इंटरनेट को चलाया होगा तो आपने देखा होगा ईथरनेट को, तो ये आप यहाँ से याद रखेंगे। फिर बात करते हैं डब्ल्यू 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 यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब की। तो डब्ल्यू डब्ल्यू की अगर हम बात करें तो यह एक सूचनाओं का स्थान होता है जहां पर सूचनाएं एक यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर के द्वारा प्राप्त होती है। तो यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर क्या है इसके बारे में अभी हम लोग आगे समझेंगे। बस आपको ध्यान रखना है कि डब्ल्यू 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 एक हमारे सूचनाओं का स्थान होता है जहां पर जो हमारी सूचनाएं होती हैं यानी कि जो भी हमारे इंफॉर्मेशन होते हैं वे आपके यू आर एल के द्वारा प्राप्त होती हैं। हाइपर टेक्स्ट के द्वारा ये जुड़ी होती हैं और इंटरनेट के माध्यम से आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। आप परीक्षा के दृष्टिकोण से ये ध्यान रखेंगे कि 1989 में टिम बर्नर्स ली के द्वारा डब्ल्यू डब्ल्यू की खोज की गई थी। तो फुल फॉर्म तो पूछा ही जा चुका है और इसके खोजकर्ता कौन है उसका भी नाम आपके एनटीपीसी में पूछा जा चुका है। देखिए इसके बाद में जो हमारा एक और वीडियो होगा उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे Computer लैंग्वेज के बारे में, इसके अलावा जो हमारे विभिन्न ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं, और उसके बाद में मैं दो वीडियो में कोशिश करूंगा कि जो आपके एनटीपीसी में प्रश्न पूछे जा चुके हैं उन सभी प्रश्नों को डिस्कस कर लूं और उसके अलावा जो उससे जुड़े हुए प्रश्न हैं उन सभी को डिस्कस कर लूं। तो इससे आपका जो Computer वाला टॉपिक है वह लगभग समाप्त हो जाएगा और अगर एनटीपीसी में प्रश्न पूछा जाएगा तो वह इससे बाहर बिल्कुल नहीं होगा।
तो ये हमने बात कर ली डब्ल्यू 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 की। अब बात करते हैं कि वेब ब्राउज़र क्या होता है। तो वेब ब्राउज़र जब हम किसी एप्लीकेशन में, जैसे कि आपके मोबाइल में होगा मोजिला या फिर फायरफॉक्स होगा या फिर आपके मोबाइल में इनबिल्ट आता है क्रोम, तो क्रोम भी आपका एक प्रकार का वेब ब्राउज़र है। यानी कि एक हमारा ऐसा सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन जिसका उपयोग हम लोग इंटरनेट के माध्यम से वेब पेज को, चित्र को, वीडियो को या अन्य फाइलों सहित वर्ल्ड वाइड वेब पर सामग्री को खोजने, उसे पुनः प्राप्त करने या फिर उसे प्रदर्शित करने के लिए करते हैं, तो उसी को हम लोग कहते हैं वेब ब्राउज़र। अब नाम इनके सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। नाम में आप याद रखेंगे इंटरनेट एक्सप्लोरर के बारे में, गूगल क्रोम के बारे में, सफारी के बारे में, ओपेरा के बारे में और मोजिला फायरफॉक्स के बारे में। इसके अलावा पिछले साल जो माइक्रोसॉफ्ट है उसने बनाया था एज, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। सफारी की अगर हम बात करते हैं तो ये आपके है एप्पल का, क्रोम की बात करते हैं तो ये आपके है गूगल का। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। अब हम बात करते हैं वेब एड्रेस की। तो यहाँ से आप थोड़ा सा किस प्रकार से हमारा यूआरएल होता है, किस प्रकार से हमारा डोमेन नेम होता है, प्रोटोकॉल कैसे होता है, इन सभी के बारे में आप समझ पाएंगे। तो ध्यान रखिएगा, अगर हम बात करते हैं यूआरएल की, यानी कि यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर की, तो इसी को हम लोग वेब एड्रेस के रूप में जानते हैं। और अगर हम लोग वेब एड्रेस की बात करते हैं तो ये आपके किसी वेब पेज पर वहाँ पर जो सूचनाएं होती हैं उनको प्रदर्शित करता है। कैसे, आइए इसको हम लोग समझते हैं। जैसे कि यहाँ पर आपके सामने जो पूरा दिया गया है, यानी कि H T T P S slash double colon W W W dot K V Guruji dot in slash about us. तो अगर हम इस पूरे सेगमेंट की बात करें तो ये पूरा सेगमेंट हमारा कहलाता है वेब एड्रेस, या फिर इसे हम लोग यू आर एल के रूप में जानते हैं। उसके बाद में मैंने आपको बता ही दिया था कि इसके आगे जो आपका लगा होता है इसे हम लोग कहते हैं प्रोटोकॉल। क्या होता है, ये हमारा होता है एच टी टी पी या H T T P S protocol. बीच में जो आपको K V Guruji dot in मिलेगा ये हमारा होता है डोमेन नेम। क्या होता है, ये हमारा होता है डोमेन नेम। और इसके बाद में जो आपको मिलेगा इसे हम लोग फाइल नेम या फिर दीपाथ के नाम से जानते हैं। किसके नाम से, दीपाथ के नाम से यहाँ पर हम जानते हैं। तो ये पूरा हमारा एक बड़ा सा टॉपिक है। जब हमारे एनटीपीसी का एग्जाम खत्म हो जाएगा तो उसके बाद में इन सभी को हम लोग अलग-अलग वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो बिल्कुल आप परेशान मत होइए, ये अभी आपके एनटीपीसी के लिए है। तो जैसे-जैसे मैं आपको बता रहा हूँ वैसे-वैसे आपको चीज़ों को सुनना है और कोशिश करना है कि थोड़ा-थोड़ा आप यहाँ पर चीज़ों को समझ भी सकें। फिर बात करते हैं कुछ हमारे वेबसाइट के शॉर्ट फॉर्म की। जैसे कि अगर किसी वेबसाइट के लास्ट में डॉट I N T लगा होता है तो इसका मतलब है वह किसी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस को रिप्रेजेंट कर रही है। डॉट जी ओ वी लगा होता है तो इसका मतलब है कि वो गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट कर रही है। डॉट ई डी यू लगा है तो इसका मतलब है कि वह कोई एजुकेशन से जुड़ी हुई वेबसाइट है। डॉट ओ आर जी लगा हुआ है तो इसका मतलब है कि यह एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। डॉट इन्फो लगा हुआ है तो इसका मतलब है कि ये कोई इंफॉर्मेशनल ऑर्गेनाइजेशन है। डॉट कॉम लगा हुआ है तो इसका मतलब है कि वह कोई कॉमर्शियल है। इसी प्रकार से अगर डॉट इन लगा हुआ है तो इससे आप समझ सकते हैं कि ये हमारे भारत की वेबसाइट है। इसी प्रकार से आपने देखा होगा क्रिकेट डॉट हाँ ई यू डॉट ऐसे कुछ करके है, तो यू लग गया तो इसका मतलब है ये ऑस्ट्रेलिया का। तो जैसे हमारे इंडिया का I N है उसी प्रकार से ऑस्ट्रेलिया का आपको ए यू देखने को मिलेगा। यूएस की बात करें तो डॉट यूएस हमारे यूएस को रिप्रेजेंट करता है, यानी कि जो ये डोमेन है वह आपके अमेरिका में रजिस्टर हुआ है। तो ये हमने शॉर्ट फॉर्म के बारे में बात कर ली और यहाँ से भी एनटीपीसी में प्रश्न आपके पूछे जा चुके हैं। फिर बात करते हैं सर्च इंजन की। तो सर्च इंजन क्या होता है? तो यह भी हमारा एक जटिल सॉफ्टवेयर प्रोग्राम होता है। क्या होता है? यह हमारा एक जटिल सॉफ्टवेयर प्रोग्राम होता है। अब ये काम क्या करता है? तो जैसे अगर हमें इंटरनेट के ऊपर किसी भी विशेष चीज़ को खोजना है तो वहाँ पर हम किसी सर्च इंजन में जाएंगे, उस सर्च इंजन में उस पार्टिकुलर कीवर्ड को हम एंटर करेंगे और उसके बाद में उसे खोज करके वह आपका सर्च इंजन आपके सामने रख देगा। फिर आप उसे आसानी के साथ में एक्सेस कर पाएंगे। जैसे मान लीजिए आपको खोजना है कि दुनिया में सबसे बड़ा पेड़ कौन सा है, तो आप क्या करेंगे, आप जाएंगे गूगल के पास में, गूगल पे आप टाइप करेंगे कि दुनिया का सबसे बड़ा पेड़ कौन सा है, तो जिस भी वेबसाइट के ऊपर ये डेटा उपलब्ध होगा वह आपके सामने गूगल रिप्रेजेंट कर देगा। तो इसी प्रकार से कई सारे हमारे सर्च इंजन हैं। सबसे महत्वपूर्ण इसमें है गूगल, उसके अलावा आपका अल्टाविस्टा है। गूगल के पहले दुनिया में राज था याहू का, हॉटबोट हो गया, लाइकोस है, बिंग है, डकडक गो है, यूट्यूब है, बाइडू है। तो ये सारे हमारे बहुत ही प्रमुख सर्च इंजन हैं। और जैसा कि मैंने आपको बताया, एग्जाम्पल आपको सभी यहाँ पर याद रखने हैं, क्योंकि आपके एनटीपीसी में जो प्रश्न पूछा गया है उनमें से कई बार ये प्रश्न पूछ लिया जाता है कि इनमें से कौन सर्च इंजन नहीं है। तो तीन आपको सर्च इंजन दे दिए जाएंगे, एक कोई अलग टर्म दे दिया जाएगा और आपको वहां पर उसको यहां पर लोकेट करना होगा। तो ये आप ध्यान रखेंगे कि एग्जाम्पल आपके लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। फिर बात करते हैं Computer वायरस की। तो Computer वायरस की अगर हम लोग बात करते हैं तो यह भी एक प्रकार का लिखित प्रोग्राम ही होता है और इसका मुख्य रूप से काम होता है किसी Computer में घुस करके उसके डेटा को चोरी करना। तो इसके माध्यम से जब हमारे Computer में कोई वायरस प्रवेश कर जाता है तो वह हमारे डेटा को यहाँ पर चोरी कर सकता है या फिर जो हमारे Computer में डेटा है उसको ये करप्ट भी कर सकता है। तो बहुत ही सारे हमारे प्रमुख वायरस हुए हैं, जैसे कि क्रिप्टो लॉकर हो गया, I love you हो गया, माई डूम हो गया, स्टॉर्म वार्म हो गया, अन्ना कॉर्निकोवा हो गया, स्लैमर हो गया, स्टक्स नेक्स हो गया और हो गया मलीसा। तो वायरसों के नाम भी आपको ध्यान रखने हैं, क्योंकि यहाँ से भी आपके एनटीपीसी में पूछे जा चुके प्रश्न हैं कि इनमें से कौन सा एक Computer वायरस नहीं है या इनमें से कौन Computer का वायरस है। तो इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। फिर बात करते हैं एंटीवायरस सॉफ्टवेयर की। तो ऐसे सॉफ्टवेयर जो हमारे Computer को इस प्रकार के वायरसों से बचाते हैं उसी को हम कहते हैं एंटीवायरस सॉफ्टवेयर। तो इनका मुख्य रूप से काम होता है कि अगर आपके Computer में कोई वायरस आ गया है तो उस वायरस को ये खोज लेते हैं और उनको यहाँ पर समाप्त कर देते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है Computer वायरस और एंटीवायरस सॉफ्टवेयर के बारे में। अब अगर हम लोग एंटीवायरस सॉफ्टवेयर की बात करें तो कई सारे सॉफ्टवेयर आपने सुने ही होंगे, जैसे कि नॉर्टन हो गया, मैकफी हो गया, बिटडेफेंडर हो गया, एवीरा है, एफ सिक्योर है, कास्पर स्काई है, एवेस्ट है, के सेवन टोटल सिक्योरिटी है, जी डेटा है, कोमोडो है, क्विक हील है। तो ये सारे हमारे प्रमुख एंटीवायरस सॉफ्टवेयर हैं, तो इनके बारे में भी आप याद रखेंगे। फिर बात करते हैं फायरवॉल की। तो फायरवॉल क्या होता है? तो यह हमारे Computer नेटवर्क का एक सुरक्षा प्रणाली होता है, यानी कि जो आपका पूरा Computer नेटवर्क होता है। जैसे अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि जो हमारा यहाँ पर एंटीवायरस होता है और जो हमारा फायरवॉल होता है, इनमें डिफरेंस होता क्या है, तो डिफरेंस ये होता है कि एंटीवायरस हमारे किसी एक पार्टिकुलर Computer के लिए होता है, लेकिन अगर हम लोग बात करते हैं फायरवॉल की तो ये हमारे एक पूरे Computer नेटवर्क के लिए होते हैं, यानी कि जिस नेटवर्क में बहुत सारे Computer जुड़े होते हैं उनमें जो भी डेटा यहाँ पर एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं उन सभी के ऊपर नियंत्रण इसी फायरवॉल के द्वारा रखा जाता है। और ये जो फायरवॉल है वह डेटा को पूरी तरीके से सुरक्षित रखता है किसी भी Computer नेटवर्क के ऊपर। फिर बात करते हैं ईमेल की। तो ईमेल की बात करते हैं तो यह हमारा इलेक्ट्रॉनिक मेल होता है, यानी कि आप कह सकते हैं एक प्रकार का डाक होता है जिसे हम एक Computer से दूसरे Computer में आसानी के साथ में भेज सकते हैं। अब ईमेल से संबंधित एक प्रश्न आपके एनटीपीसी में पूछा गया था कि स्पैम क्या होता है। तो जब हमारे मेल में, जैसे आपका जीमेल हो गया, तो उसमें कई सारे आपके एडवर्टाइज से संबंधित मेल आ जाते हैं, या फिर आपके कुछ ऐसे अवांछित मेल होते हैं जो कि विज्ञापन के दृष्टिकोण से भेजे जाते हैं, तो वो आपके स्पैम फोल्डर में चले जाते हैं। वैसे जो आपका जेन्युइन मेल होता है वो आपको मिलेगा इनबॉक्स में, लेकिन अगर आपके एडवर्टाइजिंग से संबंधित मेल होते हैं तो वे आपके चले जाते हैं स्पैम में। उसी प्रकार से एक हमारा होता है ईमेल बॉम्बिंग। तो ये क्या होता है? तो अगर किसी एक निश्चित ईमेल आईडी के ऊपर बार-बार एक ही संदेश को भेजा जाए तो उसे हम लोग कहते हैं ईमेल बॉम्बिंग। तो ये एक प्रकार से आपके डेटा को चोरी करने के लिए भेजा जाता है कि एक बार आपको भेजेंगे, आपने क्लिक नहीं किया, दोबारा आपको भेजेंगे, तिबारा भेजेंगे, इसी प्रकार से वे कई बार भेजेंगे और हो सकता है कि आप इनमें से किसी एक बार उसके ऊपर क्लिक कर दें। तो ये हमारा होता है ईमेल। फिर बात करते हैं कैश मेमोरी की। तो ये हमारा कल छूट गया था, ध्यान रखिएगा, जब हम अपने Computer पर किसी भी प्रकार के वर्क को करते हैं या विशेष तौर पर अगर हम Internet पे करते हैं तो जो हम डेटा का यहाँ पर यूज़ करते हैं, फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि आपने कोई वर्क किया है अपने Computer पर और यहाँ पर जाहिर सी बात है उस वर्क के दौरान आपका डेटा जनरेट हुआ होगा, तो इसमें से जो डेटा होता है वह कैश मेमोरी के रूप में स्टोर हो जाता है। यानी कि अगर आप इसका पुनः यूज़ करना चाहते हैं तो आसानी के साथ में इसको प्राप्त कर सकते हैं, और अगर आप उसी पार्टिकुलर काम को करना चाहते हैं तो कैश मेमोरी से ये डेटा ट्रांसफ़र हो जाएगा और आप उस काम को तेज़ी के साथ में कर पाएंगे। तो ये हमारा होता है कैश मेमोरी। अब इसी से जुड़ा हुआ तो है, जुड़ा हुआ होता है कुकी। क्या होता है? कुकी। तो इसे हम लोग वेब कुकी, कुकी या फिर इंटरनेट कुकी के रूप में जानते हैं। अब ये क्या होता है? कई बार आपने देखा होगा कि जब आप किसी वेबसाइट के ऊपर एक्सेस करते हैं तो वहाँ पर आपके सामने एक नोटिफिकेशन आता है कि यह जो वेबसाइट है वह आपके कुकीज़ को यूज़ करेगा। यानी कि जब आप वेबसाइट के ऊपर कोई चीज़ सर्च करते हैं या फिर आप चीज़ों को एक्सेस करते हैं तो वहाँ पर वो जो डेटा होता है वह आपके वेब ब्राउज़र में स्टोर हो जाता है। फॉर एग्जांपल, अगर आपने कभी गूगल पर सर्च किया होगा कि सबसे अच्छा यहाँ पर मान लीजिए कोई कैप कौन सी है, यानी कि टोपी कौन सी है, तो जब आप दोबारा उसी चीज़ को एंटर करने जाएंगे तो तुरंत आपके सामने वो आ जाएगा। यानी कि आपने जो पहले सर्च किया होता है वही आपके सामने यहाँ पर आ जाता है। तो ये कमाल होता है आपके कुकी का, यानी कि यहाँ पर भी एक प्रकार का डेटा स्टोर होता है, लेकिन ये आपके वेब ब्राउजर में स्टोर किया जाता है। तो दोनों में आपको अच्छे से डिफरेंस याद रखना है। फिर बात करते हैं ब्लूटूथ की। तो ब्लूटूथ क्या होता है? तो ये भी हमारी एक वायरलेस तकनीक होती है और इसके माध्यम से कम दूरी के लिए मोबाइल से मोबाइल में, मोबाइल से Computer में या Computer से Computer के बीच में डेटा को ट्रांसफ़र किया जाता है। उसी तरीके से हमारा होता है वाईफाई। वाईफाई की अगर हम बात करें तो यह भी हमारा एक वायरलेस नेटवर्क होता है और यहाँ पर रेडियो तरंगों के माध्यम से अधिक दूरी के बीच में हाई स्पीड इंटरनेट और नेटवर्क कनेक्शन को स्थापित किया जाता है। तो आप ध्यान रखेंगे कि वाईफाई में रेडियो तरंगों का यूज़ किया जाता है। किसकी? रेडियो तरंगों का यहाँ पर यूज़ किया जाता है। फिर एनटीपीसी में दो आपके प्रश्न पूछे गए थे। एक प्रश्न पूछा गया था कि दुनिया में जो पहला डोमेन था वह कौन सा था? तो ध्यान रखिएगा सिम्बोलिक्स डॉट कॉम। क्या था? सिम्बोलिक्स डॉट कॉम दुनिया का पहला डोमेन था और इसे 15 मार्च 1985 को पंजीकृत किया गया था। यानी कि पहली बार सिम्बोलिक्स डॉट कॉम को एक डोमेन नेम के रूप में रजिस्टर किया गया था। डोमेन नेम क्या होता है मैंने आपको बता ही दिया, जैसे कि KV Guruji dot in है तो ये आपका होता है एक डोमेन नेम। उसके बाद में पूछा गया प्रश्न है कि पहली सोशल मीडिया साइट कौन सी है? तो ध्यान रखिएगा 1997 में सिक्स डिग्रीज डॉट कॉम नाम से एक सोशल मीडिया साइट लॉन्च की गई थी और ये दुनिया की पहली सोशल मीडिया साइट थी। तो ये पॉइंट भी आप याद रखेंगे। बाकी आपको नीचे कमेंट में ये बताना है कि और प्रमुख सोशल मीडिया साइट्स कौन सी हैं जो कि इस समय दुनिया में विद्यमान हैं, यानी कि इस समय कार्य कर रही सोशल मीडिया साइट्स के नाम आपको नीचे कमेंट में लिखने हैं। और अगर आपने वीडियो को यहाँ तक देखा है तो नीचे कमेंट में लिखिएगा यस, और आप किन टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहते हैं जो कि एनटीपीसी के लिए महत्वपूर्ण है वह भी आप नीचे कमेंट में बता सकते हैं। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।